नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत आसान और सरल तरीके से डीप गला कैसे बनाएं। जैसे पीछे का गला हम बड़ा बनाते हैं और हमारे शोल्डर ना उतरें, गला हमारा फैले ना। तो आज हम आपको बताएंगे कि डीप गला कैसे बनाएं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा एक कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे। अब देखिए, अस्तर को हमें डबल करके लेना है। यहाँ पे जैसे हमारी चेस्ट है बत्तीस, तो यहाँ पे हमें सोलह इंच पे एक निशान लगाना है। उसके बाद तीन इंच लेंगे हम यहाँ पे सिलाई के लिए कपड़ा अलग से। यहाँ पे गुंजाइश लेना ज़्यादा ज़रूरी है, कम से कम हमें तीन या चार इंच की यहाँ पे गुंजाइश लेनी लेनी है, क्योंकि इससे हम अपने ब्लाउज को ढीला भी कर सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पे हम कपड़े को करेंगे छोटा बड़ा। अब यहाँ पे हमें लंबाई लेनी है अपने ब्लाउज की, जैसे तेरह इंच की लंबाई है तो हमने यहाँ पे चौदह इंच लिया है। आगे का पार्ट हम डेढ़ या दो इंच बड़ा रखेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम तीरा लगाएंगे, आगे वाले पार्ट में प्लेट भी डालेंगे तो वो बड़ा होना चाहिए। अब यहाँ पे लिए हमने शोल्डर, जैसे हम डीप गला बना रहे हैं तो साढ़े पाँच इंच की शोल्डर लेंगे। अब यहाँ पे हमने आरोमल लिए साढ़े पाँच इंच, क्योंकि बत्तीस चेस्ट है। और यहाँ से गोलाई आधा इंच की दूरी रख के हमने यहाँ पे गोलाई का निशान लगाया। गले की चौड़ाई हमें यहाँ पे ढाई इंच की रखनी है। गले की लंबाई छः इंच। आगे का गला हमारा छः इंच का रहेगा, पीछे का रहेगा हमारा नौ या दस इंच का। आगे और पीछे का हमने दोनों बराबर काटे। अभी शोल्डर जुड़े हुए हैं, इनको भी अलग करेंगे। यहाँ से पीछे का पार्ट है, ये आगे का है, जो लंबाई में ज़्यादा है वो आगे का है। आगे की साइड हमें आधा इंच यहाँ पे कटिंग करना है आगे का। अब यहाँ पे हमें तीरे का निशान लगाना है तेरह इंच पे। इसको हमें ऊपर की साइड ऐसे लेके जाना है। यहाँ पे हमें टक्स का निशान लगाना है साढ़े नौ इंच पे। और जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे तो सोलह का आधा आठ इंच, आठ इंच है हमारा फिटिंग का कपड़ा। नीचे की आठ इंच का आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगी हमारा चार इंच, बीच में आनी चाहिए हमारी प्लेट, तो चार इंच पे आ जाएगी। देखिए आठ इंच का आधा किया हमने, यहाँ पे ये चार इंच पे आ गई। तो दो दो इंच की दूरी रखते हुए हमें यहाँ पे ऐसे प्लेट का निशान बनाना है। अब हमारा डीप गला।
यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया नौ या दस इंच का हम गला रखेंगे, तो हमने यहाँ पे दस इंच पे निशान लगा लिया। अब देखिए इसको हमें यहाँ पे हमने ढाई इंच लिया ऊपर, नीचे की साइड हम तीन इंच लेंगे चौड़ाई। इसको देखिए हमें ऐसे गोलाई में अच्छे से हमें गोलाई देनी है। पीछे की प्लेट हम ऐसे करके निकालेंगे बीच में, बीच में शोल्डर से। अब हमारा जो मेन कपड़ा है उसके ऊपर हमें रखना है और कटिंग करना है। अब देखिए कपड़े को हमें डबल करके रखना है इस तरीके से। पहले हमें बंद वाली साइड है तो यहाँ पे हमें पीछे का पार्ट रखना है, ऐसे करके रख लेंगे हम अपना आगे का पार्ट। अब देखिए यहाँ पे हमें कैंची की कट लगानी है कि इससे क्या है दोनों साइड हमारा प्लेट का निशान अच्छे से बन जाए। और देखिए इसको हमें ऐसे करके रखना है दोनों पार्ट इस तरीके से। और पहले पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। देखिए नीचे का तीरा है, ऐसे करके अच्छे से पहले सिलाई लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे ये आगे का पार्ट हो गया और ये हो गया हमारा पीछे का पार्ट। तो देखिए डीप गले को हम कैसे बनाएंगे कि हमारे कंधे ना उतरे। तो चलिए अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ।
अब देखिए सबसे पहले हम इस पर सिलाई लगाएंगे। तो जो हमारा सीधा है, सीधे के ऊपर हम अस्तर को रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरीके से हमें सिलाई लगानी है।
अब देखिए जो भी हमारा साड़ी का कपड़ा है बड़ा, वो हम काट लेंगे, क्योंकि अस्तर हमारा अच्छे से कटना चाहिए। तो यहाँ पे हमें आरूमल भी अपने बराबर रखनी है, अस्तर के बराबर। अब देखिए मैंने अच्छे से सिलाई लगा ली, पहले यहाँ पे बीच में सिलाई लगाई और फिर यहाँ से पूरे पे सिलाई लगा ली। तो इससे क्या है, हमारा कपड़ा सरकेगा नहीं। अच्छे से सिलाई लगा ली। इसमें पट्टी लगाएंगे। अब जो भी हमारा कटिंग का कपड़ा बचा हुआ है, आरूमल का जो कपड़ा बचा हुआ है ना, उसी से हमें पट्टी बनानी है। तो यहाँ पे देखिए ऐसे करके हम तिरछा करेंगे कपड़े को, कहीं से भी कर लें, कुन्नी से कर लें, यहाँ से कर लें, कहीं से भी करें, देखो ऐसे भी कर सकते हैं, तिरछा ज़रूर करना है। अब देखिए पट्टियों को जोड़ेंगे हम, ऐसे करके हमें जोड़ना है इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारी पट्टियाँ जोड़ ली हैं। अब गले के ऊपर हमें रखनी है पट्टी ऐसे करके। यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, आधा आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए हमें सिलाई लगानी है। देखिए और जहाँ पे हमारी ये गोलाई आ गई, गोलाई आएगी ना, तो देखिए ऐसे हमें कपड़े को घुमाना है। अब जो हमने सिलाई लगाई है ना बीच में, उसको थोड़ा खोल लेंगे। अब देखिए इसको हमें ऐसे करना है जिससे हमारी ये पट्टी इधर की साइड आ जाए। अब पट्टी के ऊपर सिलाई लगाएंगे हम।
अब अंदर का जो कपड़ा है वो काटेंगे। अंदर का कपड़ा ज़्यादा नहीं होना चाहिए, फिर उससे क्या झोल आती है। अब देखिए अंदर का कपड़ा हमने काट लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस पे हम सिलाई भी लगा सकते हैं। अगर तुरपाई करना चाहें तो तुरपाई भी कर सकते हैं। तो तुरपाई करेंगे तो वो भी अच्छी लगेगी, सिलाई लगाएंगे तो वो भी अच्छी लगेगी। और देखिए जिन लोगों को तुरपाई नहीं आती वो भी सीख लें। देखिए किस तरीके से तुरपाई होती है। नीचे से हमें कम कपड़ा लेना है, धागा हमारा दिखाई ना दे, नीचे से हमें थोड़ा लेना है और इसी तरीके से हमें तुरपाई करना सीखना है। और देखिए जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप लोग हमारी वीडियो तो देखते हैं लेकिन आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो देखिए आप लोग सिलाई सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और क्या सीखना चाहते हैं वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप लोग क्या-क्या सीखना चाहते हैं। जैसे अभी आपने कमेंट किया कि हमें Deep Gala नहीं आता है, बाजू लगाना नहीं आता है, तो इससे क्या हमें पता चलता है कि आप लोग क्या सीखना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे हमने पूरे पे तुरपाई कर ली। देखिए देखिए पहनने के बाद ये और चौड़ा हो जाएगा इस तरीके से, क्योंकि हमने यहाँ पे तीन इंच की चौड़ाई ली, यहाँ पे ढाई इंच की चौड़ाई ली है। एकदम गले में बराबर बैठेगा, इसमें कंधे भी नहीं गिरेंगे और इसमें हमें डोरी भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए इसी तरीके से हम अपना आगे का पार्ट तैयार करेंगे, फिर शोल्डर से जोड़ेंगे और फिर फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। अगर आप फिटिंग करना नहीं आता है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में देख लें, मैंने फिटिंग करना भी बताया है कि पीछे का गला हमें कैसे तैयार करना है, आगे का कैसे करना है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। आप लोग कमेंट ज़रूर किया करें कि आप लोग क्या सीखना चाहते हैं, तो इससे क्या हमें पता चलता है कि आप लोग क्या सीखना चाहते हैं। और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।